सो, हमारे एक सब्सक्राइबर का सवाल था कि क्या कोई भी म्यूजिक लगाकर वीडियो बनाएं तो चैनल मोनेटाइज होगा। अब ये सवाल दोस्तों अपने आप में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और इम्पोर्टेंट भी है, खासकर उन सभी यूट्यूब चैनल के लिए जो कि अभी यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर अपनी नई नई शुरुआत कर रहे हैं। उन सभी लोगों के दिमाग में अक्सर ये सवाल होता है कि आखिर किस तरह का म्यूजिक जो है वो हम यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर यदि अपना कंटेंट बनाते हैं तो हमें इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर तरह तरह की कैटेगरी होती है, जैसे कि copyrighted, non copyrighted, content ID द्वारा रजिस्टर्ड, या फिर यहाँ पर attribution required, attribution not required, काफ़ी अलग अलग तरह की चीज़ें होती हैं। अलग अलग तरह के लाइसेंस होते हैं, जैसे कि standard licence, creative common licence. तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को अपनी यूट्यूब वीडियो में म्यूजिक इस्तेमाल करने से रिलेटेड जितने भी टाइप के म्यूजिक होते हैं और जिन भी तरीकों से उन्हें इस्तेमाल किया जा सकता है, सारी चीजें आज की इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा काम की होने वाली है। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। सो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर हम समझते हैं दोस्तों कि ये जो हमारे नॉर्मली सॉन्ग होते हैं, जिन सॉन्ग को अक्सर हम सुनते हैं, आए दिन नए सॉन्ग रिलीज होते हैं, मूवीज़ में भी ये सॉन्ग होते हैं और म्यूजिक एल्बम के थ्रू भी ये रिलीज होते हैं। तो अगर इन गानों का इस्तेमाल हम अपनी यूट्यूब वीडियो में करते हैं तो उसका हमारे यूट्यूब चैनल पर क्या फ़र्क पड़ेगा। उसके बाद हम बात करेंगे कि अक्सर जो प्रोफेशनल क्रिएटर होते हैं या जो एक्सपीरियंस्ड क्रिएटर होते हैं वो किस तरह का म्यूजिक अपनी यूट्यूब वीडियो में इस्तेमाल करते हैं जिससे उन्हें कॉपीराइट की प्रॉब्लम नहीं आती। तो सबसे पहली बात तो दोस्तों, कोई भी नॉर्मल म्यूजिक जो आप सुनते हैं नॉर्मली, जो कि मूवीज़ में लिस्टेड होते हैं या किसी म्यूजिक एल्बम का सॉन्ग है, और वो सॉन्ग यदि आप अपनी यूट्यूब वीडियो में इस्तेमाल करते हैं तो दो सिनेरियो आपके साथ हो सकते हैं। पहली बात तो जो भी म्यूजिक यदि आप इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर वो कंटेंट आईडी द्वारा यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर रजिस्टर्ड है तो उसको जब आप अपनी यूट्यूब वीडियो में इस्तेमाल करेंगे तो आपकी यूट्यूब वीडियो में एक कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा। अब इस कॉपीराइट क्लेम के आने की वजह से वैसे तो आपके यूट्यूब चैनल पर कोई भी निगेटिव इफेक्ट नहीं पड़ेगा, केवल और केवल यदि आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज है तो आपकी जो यूट्यूब अर्निंग है वो कॉपीराइट ऑनर को चली जाएगी, बाकी इसका और कोई निगेटिव इफेक्ट आपके यूट्यूब चैनल पर नहीं पड़ता है। इवन यदि आपके यूट्यूब चैनल अभी तक मोनेटाइज नहीं है और आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करने जा रहे हो और आपकी वीडियोस में कॉपीराइट क्लेम है, उस केस में भी यूट्यूब आपके यूट्यूब चैनल को मोनेटाइज कर देता है और इससे रिलेटेड कोई भी इशू नहीं होता है। लेकिन कॉपीराइट क्लेम जो है ये कभी भी एक्सपायर नहीं होता है। जितने समय तक आपकी वीडियो यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर अपलोड रहेगी तब तक आपकी वीडियो में जो भी कमाई होगी वो कॉपीराइट ऑनर को जाती रहेगी और आपकी वीडियो में हमेशा ही कॉपीराइट क्लेम जो है वो बना रहेगा। दूसरे टाइप के दोस्तों ऐसे सॉन्ग होते हैं जिन्हें कई बार आपने सुने होंगे, ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर सॉन्ग नहीं होते, पर ये भी या तो किसी मूवी के सॉन्ग हो सकते हैं या इंडिविजुअली किसी एल्बम का सॉन्ग हो सकता है। इनके साथ दिक्कत ये होती है कि ये यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर कंटेंट आईडी के थ्रू रजिस्टर्ड नहीं होते हैं, इसलिए कई बार अगर आप इन सॉन्ग्स को अपनी यूट्यूब वीडियो में इस्तेमाल करेंगे तो आपके खिलाफ कोई भी एक्शन नहीं लिया जाता है। आपके कंटेंट के साथ ये जो म्यूजिक है ये बड़े आराम से यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल रहता है। लेकिन दोस्तों कुछ समय बाद ऐसा हो सकता है कि अचानक से आपको आपकी वीडियो पर एक कॉपीराइट स्ट्राइक देखने को मिल जाए। अब क्योंकि वो जो कंटेंट है वो कंटेंट आईडी के थ्रू रजिस्टर्ड नहीं है, इसलिए कॉपीराइट क्लेम तो नहीं आएगा। यहाँ पर जिसका ओरिजिनली सॉन्ग है उसके पास ऑप्शन ही केवल यही बचता है कि वो मैनुअली कॉपीराइट स्ट्राइक दे। तो ये थोड़ा ज़्यादा खतरनाक होता है क्योंकि कॉपीराइट स्ट्राइक आते ही आपके यूट्यूब चैनल से आपकी वीडियो डिलीट हो जाती है सिर्फ और सिर्फ उस म्यूजिक की वजह से, और आपके यूट्यूब चैनल पर 90 दिनों के लिए एक स्ट्राइक भी लग जाती है। तो ये तो हुई दोस्तों बात खाली उन सॉन्ग्स की जो कि नॉर्मली अवेलेबल होते हैं, जिन्हें आप कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं और अक्सर आपको ये सुनने को मिल जाते होंगे। अब बात करते हैं कुछ ऐसे म्यूजिक के बारे में जिनका अक्सर जो एक्सपीरियंस्ड क्रिएटर होते हैं या जो प्रोफेशनल क्रिएटर होते हैं वो अपनी यूट्यूब वीडियो में इस्तेमाल करते हैं। अक्सर आपने सुना होगा नॉन कॉपीराइटेड सॉन्ग या फिर क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस वाले सॉन्ग। ये दोनों वैसे तो देखा जाए दोस्तों तो एक ही चीज़ है, चाहे आप यहाँ पर कहें नॉन कॉपीराइटेड सॉन्ग या फिर क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस के अंतर्गत आने वाले सॉन्ग, अक्सर ये एक ही सॉन्ग होते हैं क्योंकि जो नॉन कॉपीराइटेड सॉन्ग होते हैं क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस के तहत ही अपलोड होते हैं। अब इसमें भी दोस्तों दो तरह के सॉन्ग होते हैं। एक तरह का ऐसा सॉन्ग होता है जिसको यदि आप इस्तेमाल करते हैं तो उसके लिए एट्रीब्यूशन जो है वो रिक्वायर्ड होता है, और दूसरे तरह का जो क्रिएटिव कॉमन सॉन्ग होता है उसको यदि आप इस्तेमाल करते हैं तो एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड नहीं होता। अब इसका मतलब क्या है वो भी मैं अभी आपको समझाने वाला हूँ। इसी में दोस्तों एक तीसरे टाइप का भी सॉन्ग होता है जो कि पेड होता है, यानी वो होता तो क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस के तहत वाला ही सॉन्ग है, लेकिन उसके लिए आपको कुछ पैसे देने पड़ते हैं या उसको आपको खरीदना पड़ता है, तभी आप उसको अपनी यूट्यूब वीडियो में इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये दोनों चीज़ें एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड या फिर एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड, ये दोनों ही चीज़ें उस पेड सॉन्ग के लिए भी होती है जिसे आप पैसे देकर खरीदते हैं। तो आप थोड़ा सा ये भी समझ लें कि एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड या फिर नॉट रिक्वायर्ड का मतलब क्या होता है। तो जो मैंने आपको दो तरीके बताए हैं उसमें से पहला तरीका यह है कि एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड, यानी जो सॉन्ग आप इस्तेमाल करना चाहते हैं जब आप उसको डाउनलोड करेंगे और अपनी यूट्यूब वीडियो में यदि आप उसे इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके लिए आपको उस म्यूजिक उस म्यूजिक के जो आर्टिस्ट हैं उनको यहाँ पर क्रेडिट देना पड़ेगा, जिसके लिए जब भी आप उस सॉन्ग को डाउनलोड करते हैं, डाउनलोड करते समय आपको वहां पर एक मैटर जो है वो ऑलरेडी उस सॉन्ग के साथ लिंक में आपको मिल जाता है, जहां पर सिंपली आपको उस मैटर को कॉपी करना होता है और आप जिस भी वीडियो में उस सॉन्ग को इस्तेमाल करेंगे उसके डिस्क्रिप्शन में उस टोटल मैटर को पेस्ट करके अपनी वीडियो को अपलोड कर देना होता है। उस मैटर में बेसिकली दोस्तों एल्बम का नाम, आर्टिस्ट का नाम और म्यूजिक से रिलेटेड डिटेल होती है और म्यूजिक की लिंक वगैरह होती है, जिससे बाकी लोग भी उसका इस्तेमाल कर सकें। तो यही चीज़ें होती हैं। मान लीजिए यदि सॉन्ग इस्तेमाल करते समय उसका एट्रीब्यूशन वहाँ पर आपको नहीं दिख रहा है तो आप खुद से भी एल्बम का नाम, आर्टिस्ट का नाम और लिंक वगैरह खुद से भी प्रोवाइड करके क्रेडिट दे सकते हैं। और यहाँ पर जो दूसरा टाइप मैंने आप सभी लोग को बताया, एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड, इस तरह का सॉन्ग ऐसा होता है जिसे आप डाउनलोड करो और सीधा अपनी यूट्यूब वीडियो में इस्तेमाल करो। उसके लिए आपको कोई भी क्रेडिट वगैरह नहीं देना होता है, उसके लिए आपको अलग से कुछ भी नहीं लिखना पड़ता है। सिंपली सॉन्ग को इस्तेमाल करो और अपनी यूट्यूब वीडियो को अपलोड करो। तो जो मैंने आपको एक तीसरा टाइप बताया था पेड सॉन्ग, उसके केस में भी यही होता है। कई बार आप कुछ ऐसे सॉन्ग हैं जो कि प्रीमियम कैटेगरी में आते हैं जिन्हें आपको पैसे देकर खरीदना होता है। तो दोस्तों ये पूरे तरह के म्यूजिक थे जिनका इस्तेमाल आप अपनी यूट्यूब वीडियो में कर सकते हैं। इनको इस्तेमाल करने से आपके साथ क्या-क्या समस्या आ सकती है, क्या-क्या नहीं आ सकती है, सारी ही चीज़ें इस वीडियो में मैंने आप सभी लोगों के साथ डिस्कस कर ली है। एक इस वीडियो के लास्ट में आप सभी लोगों को और भी चीज़ बता दूं कि आप किसी भी तरह का सॉन्ग अपनी यूट्यूब वीडियो में इस्तेमाल करें, मोनेटाइजेशन को ऑलमोस्ट कोई भी तरह का म्यूजिक इफेक्ट नहीं करता है। भले आपको कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाए, कॉपीराइट क्लेम आ जाए, बाकी दिक्कतें आपको हो सकती हैं, लेकिन मोनेटाइजेशन पर इसका फ़र्क नहीं पड़ता। यदि आपका मोनेटाइजेशन ऑन नहीं हुआ है और आपने म्यूजिक इस्तेमाल किया है तब भी आपका मोनेटाइजेशन इनेबल हो जाएगा। और मान लीजिए आपका मोनेटाइजेशन इनेबल हो चुका है तब आप म्यूजिक इस्तेमाल कर रहे हैं, आपका मोनेटाइजेशन कभी भी डिसेबल नहीं होगा। हाँ, म्यूजिक यूज करने की वजह से यदि आपको तीन कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाते हैं तो यहाँ पर आपका चैनल जरूर डिलीट हो सकता है यूट्यूब के प्लेटफॉर्म से। तो I hope दोस्तों अब आप समझ गए होंगे कि किस तरह का म्यूजिक जो है वो हम अपनी यूट्यूब वीडियो में इस्तेमाल कर सकते हैं। सो वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताएं, अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.